दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक हिमांशु और आप देख रहे हैं Teaching Wallah। दोस्तों अगर आपने बिहार शिक्षक भर्ती का एग्जाम दिया है तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि बिहार शिक्षक भर्ती के एग्जाम से रिलेटेड जो यहाँ पर आपका रिजल्ट है और उसके साथ साथ जो कम मार्क्स पर क्वालिफाई वाली बात है और बहुत सारी चीजें जिसको लेकर लगातार अपडेट आए हैं, तो रिसेंट अपडेट के बेसिस पर मैं आपको चीजें बताने वाला हूं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे लेटेस्ट यहाँ पर न्यूज़पेपर के माध्यम से, उसके बाद ट्वीट के माध्यम से मैं आपको दिखाऊंगा कि शिक्षक भर्ती परीक्षा संपन्न, अगले माह आएगा परिणाम। तो ये जो परिणाम आएगा उसके संदर्भ में यहाँ पर ऐसा लिखा हुआ है कि जो नौ, दस और ग्यारह, बारह का परिणाम है वो तो सितंबर के अंतिम सप्ताह में आ जाएगा। सिर्फ एक से पांचवी कक्षा के जो बीएड अभ्यर्थी का परिणाम है वो सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद आएगा। तो ये यहाँ पर कहीं ना कहीं की वेट होगा कि जो फाइनल यहाँ पर अब क्या आता है। हालांकि आदेश आया है लेकिन क्योंकि फॉर्म पहले फिलअप हो चुका है तो उसके बेसिस पर क्या यहाँ पर फाइनल होता है, अगर कोई पुनर्विचार के लिए याचिका होती है या जो भी अपडेट होता है, क्योंकि अभी डिस्कशन चल ही रहा है, तो उसके बाद आएगा। उसके साथ ही दोस्तों कई चीजों को लेकर यहाँ पर बात की गई है जो मैं आपको दिखाना चाहूंगा। और न्यूनतम अर्हता को कम कर सकता है bpsc, तो कम मार्क्स वाले जो छात्र हैं उनका भी क्वालिफाई करना यहाँ पर जो है हो सकता है कि वो क्वालिफाई कर जाए, ये पॉसिबल हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो एग्जाम का लेवल था उसके हिसाब से खुद यहाँ पर जो है bpsc के चेयरमैन साहब ने ट्वीट भी किया था कि अगर मान लीजिए कि क्वेश्चन पेपर टफ है तो हम तो कैसे भी 75% स्टूडेंट को लेंगे ही, तो क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो कम जा सकता है। इसके साथ साथ कुछ रिसेंट ट्वीट है जो मैं आपको बताने वाला हूं कि जो देख लीजिए टीआरई रिजल्ट जो है वो पहले ग्यारह बारह का निकलेगा, फिर नौ दस का निकलेगा और फिर प्राइमरी का निकलेगा, ये ट्वीट है। और नौ से बारह के जो कैंडिडेट हैं वो रेडी रहेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। कुछ लोग ऐसा भी बोल रहे हैं कि हो सकता है दस दिन के अंतर्गत ही नौ से बारह का रिजल्ट आ जाए या पंद्रह दिन के अंतर्गत आ जाए, तो वो भी पॉसिबल है। इसके साथ साथ अगर आप देखिएगा तो एक और ट्वीट आया है कि the toughness of questions depends on how fine the filtering is needed, मतलब किस कितना टफ क्वेश्चन है ये इस पर डिपेंड करता है कि कितना हमको फिल्टर करना है बेसिकली। क्योंकि अगर इनका नेक्स्ट लाइन देखिएगा तो larger the candidate vacancy ratio finer the filter should be. अगर लार्जर कैंडिडेट वैकेंसी रेशियो जो प्राइमरी में खास करके कैंडिडेट बहुत ज्यादा है वैकेंसी के कंपैरिजन में, तो वहां पर बहुत फाइन हमको डिसीजन लेना पड़ता है या कहिए कि बहुत फाइन फिल्टर करना पड़ता है, इसलिए क्वेश्चन टफ होता है। तो इनका ओवरऑल ये कहने का मतलब है कि हम यहाँ पर क्वेश्चन इस प्रकार के इसलिए दिए थे क्योंकि बहुत अच्छे से अच्छे स्टूडेंट को हम लोग सेलेक्ट कर पाए, क्योंकि इजी क्वेश्चन देंगे तो फिर हम अच्छे से फिल्टर नहीं कर पाएंगे, तो ऐसा इनका कहना है, है ना। वही टीआरई में हुआ है। तो इस प्रकार के ट्वीट्स जो है यहाँ पर आते रहते हैं। और देख लीजिए कि paper are set by subject expert and their wisdom can't be doubted, मतलब वही फिर से कह रहे हैं कि जो पेपर है वो कहीं ना कहीं एक्सपर्ट तय किए हैं और वो अपने हिसाब से तय किए हैं। और टफ और इजी जो है वो आप सिंपल सी बात समझिए कि परफॉर्मेंस मैटर करता है। वो ये कह रहे हैं कि टफ हो या इजी हो, है ना, रिलेटिव परफॉर्मेंस मैटर करता है कि आप इतने ही बच्चे हैं उन्हीं के लिए, सबके लिए टफ है, सबके लिए इजी है, तो रिलेटिव है। आपको अगर इजी में ऊपर हैं तो टफ में भी आप ऊपर होंगे, अगर आप उस तरह से उसके कैंडिडेट हैं तो आपका कैसे भी सिलेक्शन होगा। तो ये वो कहना चाह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ना कहीं दोस्तों अगर क्वेश्चन पेपर टफ है तो क्वालिफाइंग मार्क्स नीचे जाएगा, क्योंकि क्वालिफाई मार्क्स उन्होंने कुछ अब रखा ही नहीं है, 75% कैसे भी उनको लेना ही है कम से कम। तो अगर मान लीजिए कि सारे बच्चे, बहुत सारे बच्चे आ गए क्वालिफाइंग जो पहले से सेट था उसके ऊपर, तब तो सारे को ले लेंगे, मतलब 100% जो 80,000 उनका वैकेंसीज है सारा फिल हो जाएगा। तो ये बेसिकली बात है। और रिजल्ट में अब यही बात है कि प्राइमरी का जो रिजल्ट है उस पर कुछ दाव पेच हो सकता है, क्योंकि उनको होल्ड पे डाला जा रहा है जिस प्रकार से अपडेट अभी आपने देखा। तो कोई भी आगे अपडेट आता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। और फिलहाल के लिए आप लोग जो आगे की तैयारी है बिहार स्टेट को लेकर और अलग-अलग चीज़ों को लेकर आप बने रहिए, पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए और जो भी अपना विचार है वो कमेंट में आप जरूर बताइएगा। Thank you very much, bye bye, जय हिंद।